चलिए आपको एक बार फिर लिए चलते हैं कानपूर जहां मौजूद हैं प्रधान मंतरी नरेंद्र मूदी ये तस्वीरें आप देख रहे हैं आप देख सकते हैं इन तस्वीरों में प्रधान मंतरी नरेंद्र मूदी मौजूद हैं उनके साथ उत्तरप्रदेश के मुख्य लेकर बीते 6 साल में क्या कुछ काम हुआ है ये समझने के लिए प्रुہानमंत्री ने रुक किया है कानपूर का वो कानपूर शहर जोildख गंगा की सफाई के लिहाज से सबसे नीचे आता था पायदान में वो कानपूर जोंडा जया बना जाता था 305 अलग अलग प्रोजेक्ट्स को परियोजनाओं को मन्जूर किया गया है जिसमें से 109 परियोजना है अब तक पूरी हो चुकी है यानि कुल मिलाकर लगबग 200 परियोजना ऐसी है जो अभी पैंडिंग है लेकिन इसी के साथ-साथ कैसे नमामी गंगे अभियान को सफल बनाय इसके लिए तमाम कदम लगातार उठाए जा रहे हैं और जो गंगा है उसकी शुरुवात कहां से होती है वो हम आपको बता देश जानता है गंगा नदी की शुरुवात उत्राखन के गंगोत्री से होती है और ये बंगाल की खाली में मिल जाती है और इस दर्मियान जो बंगाल की खाड़ी तो यह हजारों किलोमीटर का सफर तै करते हुए गंगा नदी उत्राखंट से शुरू होकर पश्चिम बंगाल तक पहुंचते हैं और इसी दर्मियान देश के अलग-अलग हिस्सों में जो प्रदूशन है उसकी मार्भी जहेलती है लगातार शेहरों की गंगा नदी में मिलती रही है यही वज़ा है कि 2020 तक अब गंगा नदी को साफ करने का लक्ष सरकार की तरफ से तै किया गया है और जब गंगा नदी को साफ करने का लक्ष सरकार ने तै किया तो सरकार के सामने चुनौतिया कहीं जादा थी जो सबसे बड़ी चुनौती थी वो यह कि गंगा नदी के किनारे जो तमाम गाव वसे हुई हैं उनको कैसे ODF कराया जाए मतलब वहां पर जो तमाम लोग हैं वो खुले में शौच ना जाएं इस लिहाज से क्या कुछ काम किया जाए जो तमाम तलहटी है गंगा नदी की उसमें जो कच्रा जमा है उसको कैसे बाहर निकाला जाए जो प्रदूशन आसपास के पूरे इलाके में देखने को मिलता है उस पर कैसे लगाम लगाई जाए और जो धारा है गंगा की उसको कैसे अवरल बनाया जाए कैसे उसको स्वक्ष बनाया जाए इस तरीके कि कई चुनोतियां सरकारों के सामने रही हैं कार पूरी तरीके से साफ हो चुकी होकी यहां रुकराय को सदेर के लिए तुरंत हाजर होता है